सुनो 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 एक कहानी सुनो ना राजा की ना रानी की ना आग हवा ना पानी की ना कृष्ना की ना राधा रानी की दूद छलकता है आचल से आप से बरसे फानी मा की ममता की है ये कहानी सुनो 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 एक भक्त जो दीन हीन था कट्रे में रहता था मा के कुन काता था मा के चर्न सदा कहता था सुनो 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 एक बार भैरों ने उससे कहा के कल आएंगे कई साधुओं सहित तुमारे घर खाना खाएंगे मा के भक्त ने सोचा कैसे उनका आदर होगा बिन भोजन के साधुजनों का बड़ा निरादर होगा सुनो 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 माता से बिनती की उसने अन कहा से लाओं मैं तो खुद भूखा हूँ भोजन कैसे उन्हें खिलाओं मा ने कहा तू चिंता मत कल कल तू उन्हें बुलाना उनके साथ ये सारा गाओं खाएगा तेरा खाना सुनो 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 नमन किया उसने माना को आगया घर बेच्यारा तूजे दिन क्या देखा उसने भरा है सब भंडारा सुनो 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 उस भैरों में जिसने ये सारा शड्य अंत्र रचाया कई साधुओं सहित जीम ने उसके घर पे आया अति शुद्ध भोजन को देख के बोला मास खिलाओ जाओ हमारे लिए कहीं से मदिरा लेकर आओ सुनो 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 आग बबूला हो गया जब देखा उसने भंडारा क्रोध से भरके उसने जोर से माता को ललकारा मा आई तो उसने गस के मा के हाथ को पकड़ा हाथ छुडा के भागी माता देख रहा था कट्रा अपनी रक्षा की खातिर तिक चमतकार दिख लाया वो अस्थान चुक्त